अब दूसरी बड़ी खबर का रुख करते हैं, जहाँ राज्यपाल आनंदीबेन पटेल आज भोपाल आएँगी। तो भोपाल से खबर, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल आज भोपाल आएँगी, झांसी में एक कार्यक्रम में शिरकत करेंगी शाम को, जहाँ कुछ दिन यहाँ रुकेंगी और फिर उसके बाद लखनऊ के लिए रवाना हो जाएँगे। तो भोपाल से खबर आपको बता रहे हैं, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल भोपाल आएँगी आज, झांसी में एक कार्यक्रम में शामिल होकर शाम को आएँगी, जहाँ कुछ दिन रुकने के बाद वो भोपाल लखनऊ के लिए रवाना भी हो जाएँगी। तो भोपाल से खबर आपको बता रहे हैं, कहीं ना कहीं कई मायनों में एक खास भी माना जा रहा है और ऐसे में राज्यपाल आनंदीबेन पटेल आज भोपाल आएँगी, जहाँ झांसी में एक कार्यक्रम में शिरकत भी करेंगी और ऐसे में कुछ दिन मध्य प्रदेश में रुकने के बाद वापस उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के लिए रवाना हो जाएँगी। फोन लाइन पर हमारे साथ एसोसिएट एडिटर गीत दीक्षित जी जुड़ गए हैं। गीत जी, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल का आज भोपाल आएँगी और झांसी में कार्यक्रम में शिरकत करेंगी, कितना खास माना जाए?
देखिए, मैं ऋतु आपको बता दूँ कि आनंदीबेन पटेल का जो मध्य प्रदेश दौरा है वो यूपी से जो है पहले दतिया होते हुए झांसी जाएँगी आज, और झांसी में उनका एक स्थानीय कार्यक्रम है जहां वो पौधारोपण भी करेंगे, एक गवर्नमेंट का कार्यक्रम है वो करने के बाद देर शाम तक भोपाल राजधानी आएंगी और यहाँ पर अपने जो रुके हुए कार्य उनकी एक तरह से बातचीत होगी और उनके अभी कार्यक्रम हमारे हमारे पास उपलब्ध नहीं है, लेकिन वो कुछ दिन राजधानी रहने के बाद वापस लखनऊ निकल जाएंगे।
जी बिल्कुल, आप हमारे साथ जुड़े उसके लिए आपका बहुत शुक्रिया। और ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां आज राज्यपाल आनंदीबेन पटेल भोपाल आएंगे और तमाम मुद्दों को लेकर यहां पर आला नेताओं से भी मुलाकात कर चर्चा हो सकती है। जो भी रुके हुए काम हैं उनको लेकर भी यहां पर बातचीत की जा सकती है। तो बड़ी खबर आपको भोपाल से बता रहे हैं। तो भोपाल से खबर, जहां राज्यपाल आनंदीबेन पटेल आज भोपाल आएंगे और ऐसे में फिलहाल उनके जो तमाम शेड्यूल है वो अभी अपडेट नहीं हुआ है। तो ऐसे में फिलहाल जानकारी यही मिल रही है कि झांसी में एक कार्यक्रम है जिसमें राज्यपाल शिरकत करेंगी और फिर भोपाल में आला नेताओं से भी मुलाकात हो सकती है और इसके साथ ही जो तमाम उनके रुके हुए काम हैं उनको भी यहाँ पूरा किया जाएगा, क्योंकि राजधानी भोपाल में कुछ दिन रुकने के बाद ही यहाँ राज्यपाल उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के लिए वापस लौट जाएंगे।